Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं SK VERMA और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Kolkata नाइट राइडर और किंग्स इलेवन पंजाब के बीच खेले गए आईपीएल के छठे मैच के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Kolkata नाइट राइडर और पंजाब के बीच खेला गया यह आईपीएल का छठा मैच था। यह मैच कोलकाता के ईडन गार्डन में खेला गया। कोलकाता की टीम ने पहले खेलते हुए निर्धारित बीस ओवर में चार विकेट खोकर दो सौ अठारह रन का लक्ष्य खड़ा किया। जवाब में उतरी पंजाब की टीम बीस ओवर में चार विकेट खोकर एक सौ नब्बे रन ही बना पाई। इस तरह कोलकाता ने यह मैच अट्ठाईस रनों से जीत लिया। कोलकाता की बैटिंग की बात करें तो कोलकाता की पारी की शुरुआत करने आए क्रिस लिन और नरेन। क्रिस लिन ने दस गेंदों का सामना किया और दो चौके की मदद से दस रन ही बनाए। उन्हें मोहम्मद शमी के हाथों मिलर ने कैच आउट किया। दूसरे ओपनर नरेन ने ताबड़तोड़ पारी खेलते हुए मात्र नौ गेंदों का सामना करते हुए तीन छक्के और एक चौके की सहायता से चौबीस रन बनाए। इस प्रकार कोलकाता को एक बेहतरीन शुरुआत मिल चुकी थी। इनके बाद आए उथप्पा, पचास गेंदों का सामना किया, दो छक्के और छह चौके की मदद से सतासठ रन बनाकर अंत तक नाबाद रहे। इसके बाद खेलने आए नीतीश राणा ने चौंतीस गेंदों का सामना किया और सात छक्के और दो चौके की मदद से शानदार तिरसठ रन बनाए। इसके बाद में आए रसल। रसल ने धुआंधार पारी खेलते हुए सत्रह गेंदों का सामना करके पांच छक्के और तीन चौके की मदद से अड़तालीस रन बनाए। रसल ने यह लगातार दूसरा मैच है जिसमें ताबड़तोड़ पारी खेली है, जिसके कारण उन्हें मैन ऑफ the match दिया गया है। लगातार दो बार मैन ऑफ the match मिला है रसल को। पहले भी पहले मैच में रसल ने मैन ऑफ the match प्राप्त किया था और यह भी मैच है जिसमें रसल को मैन ऑफ the match दिया गया है। हालांकि एक वाकया ऐसा हुआ था कि मैच के दौरान सत्रहवें ओवर में रसल आउट हो गए थे, लेकिन कप्तान अश्विन की गलती से एम्पायर ने रसल को not out दिया। हुआ यूं कि सत्रहवें ओवर के अंदर जब शमी गेंदबाजी कर रहे थे तो घेरे के अंदर कम से कम चार खिलाड़ी होने आवश्यक थे, लेकिन अश्विन ने तीन खिलाड़ी ही लगा रखे थे। एक खिलाड़ी बाहर होने की वजह से एम्पायर ने इस बॉल को नो बॉल करार दे दिया, जिस कारण रसल आउट होने के बाद भी नो बॉल के कारण बच गए। और उसके बाद रसल ने जो किया वह अश्विन और पंजाब की टीम कभी नहीं भूल पाएगी। इस प्रकार कोलकाता नाइट राइडर की पूरी टीम ने निर्धारित बीस ओवर में चार विकेट खोकर दो सौ अठारह रन का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। अगर हम बात करें पंजाब की बॉलिंग की, तो पंजाब की ओर से शमी ने, चक्रवर्ती ने, विजयन ने और टाई ने एक एक विकेट लिए। कप्तान रविचंद्रन अश्विन ने एक भी विकेट नहीं लिया। वहीं बात करें लक्ष्य का पीछे करने उतरी किंग्स इलेवन पंजाब की टीम राहुल और क्रिस गेल के भरोसे मैदान पर आई। राहुल कुछ खास नहीं कर पाए, पांच गेंदों का सामना करके मात्र एक रन के स्कोर पर आउट हो गए। अब शेष जो उम्मीद थी वो क्रिस गेल पर बची हुई थी, लेकिन क्रिस गेल भी कुछ खास नहीं कर पाए। तेरह गेंदों का सामना करके दो चौके और दो छक्के की मदद से सिर्फ बीस रन पर ही वह पवेलियन लौट गए। इसके बाद अग्रवाल ने चौंतीस गेंदों का सामना किया और एक छक्के और एक चौके की सहायता से अट्ठावन रन बनाए। सरफराज खान आज कुछ ज्यादा नहीं कर पाए, तेरह गेंदों में तेरह रन ही बना पाए। मिलर और मनदीप अंत तक not out रहे, लेकिन ऐसा कुछ कारनामा नहीं कर पाए जिससे मैच जीता सकें। मिलर ने चालीस गेंदों का सामना किया, पांच चौके और तीन छक्के की मदद से उनसठ रन बनाए। मनदीप ने पंद्रह गेंदों का सामना किया, चार चौके और एक छक्के की मदद से तैंतीस रन बनाए। हालांकि बीस ओवर तक पंजाब की टीम ने केवल चार विकेट ही खोए थे, लेकिन रन रेट इतनी ज्यादा थी कि वह लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाई और निर्धारित बीस ओवर में पंजाब की टीम चार विकेट खोकर एक सौ नब्बे रन ही बना पाई। अगर हम बॉलिंग कार्ड की बात करें के के आर टीम के, तो के के आर की ओर से रसल ने दो विकेट लिए, फ्यूजन ने एक और चावला ने एक विकेट लिया। रसल को उनकी तूफानी पारी के कारण मैन ऑफ the match दिया गया। इस पूरे मैच का परिणाम यह रहा कि कोलकाता की टीम ने किंग्स इलेवन पंजाब को अट्ठाईस रनों से हरा दिया है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हाईलाइट अपडेट। यदि आपको ये वीडियो, यह अपडेट पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन अवश्य दबाएं। बेल आइकन दबाने से आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। फ्रेंड्स, आप अधिकतम जानकारी के लिए हमारी website e online study dot com पर विजिट कर सकते हैं। आप प्ले स्टोर से हमारा ऐप फैक्टो डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस अपडेट में इतना ही। नेक्स्ट अपडेट के साथ जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।